अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। Gardenlove के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पालक को ग्रो करना सीखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। हे हाय, आज हम पालक की बुआई से लेकर कटाई तक की पूरे प्रोसेस के बारे में जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले हमें यहाँ अच्छी क्वालिटी के बीज ले लेने हैं। बीज आपको किसी भी खाद की शॉप से या बीज की शॉप से या फिर तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं मिट्टी कैसे बनाएं। नहीं नहीं, इस वीडियो में नहीं, मिट्टी को प्रॉपर तरीके से बनाने की डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है, जाके जरूर चेक करें। तो चलिए अब बारी है बुआई की। तो बुआई करने के लिए हमें सबसे पहले गमले में क्यारियाँ बनानी है। जैसे कि आप अपने बगीचों में बनाते हैं, बस वैसे ही अपनी अंगुलियों की मदद से छोटी-छोटी क्यारियाँ बना दीजिए। देखिए जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल वैसे ही। इस तरह क्यारियाँ बनाने से आपको बुआई करने में आसानी होगी और जो पौधे हैं वो बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे।
ऐसा नहीं है कि बिना क्यारियों के बुआई नहीं की जा सकती, पर यह बेस्ट मेथड है। तो चलिए अब हम यहाँ पे हमारा जो क्यारी बनाने का प्रोसेस है वो तो कंप्लीट हो चुका है। अब है बुआई करने का प्रोसेस। तो चलिए अपने हाथों में थोड़ी सी बीजों को लेकर हर एक क्यारी में थोड़ी-थोड़ी करके हम बीजों को डाल देंगे। देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ आपको बिल्कुल वैसे ही करना है। इस बात का खास ध्यान रखें कि एक ही जगह पे ढेर सारी बीज एक साथ ना आ जाए, इससे पौधों को बढ़ने में दिक्कत होगी।
तो चलिए अब इसी तरह से फटाफट से हम सारी बीजों को लगा देंगे। अब हमें अगला प्रोसेस क्या करना है कि जो पालक की क्यारियां हैं उनमें ऊपर की मिट्टी को हल्का हल्का सा फैला देंगे। उसके बाद हम इसमें ऊपर से और थोड़ी मिट्टी ऐड करेंगे ताकि पानी देने पर पालक के जो बीज है वो ऊपर की ओर ना आ जाए। मैंने थोड़ी सी और बीज ऊपर से भी डाल दिया है। अब हम इसमें मिट्टी कुछ इस तरह से फैला देंगे। देखिए जैसे मैं फैला रही हूँ। ज़्यादा मोटी लेयर नहीं बनानी है, इससे पालक को ग्रो करने में थोड़ी दिक्कत होगी। आप पतली सी लेयर मिट्टी की डालें ताकि पालक को ग्रो करने में आसानी हो। तो चलिए मिट्टी देने का प्रोसेस तो पूरा हुआ। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप किसी केन की मदद से ही दें ताकि जो बीज है वो पानी के फोर्स से ऊपर ना आ जाए, इससे बीज जो है वो ग्रो नहीं करेंगी। पानी का केन आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। आप किसी भी चौड़े ढक्कन वाले बॉटल को ले लीजिए, जैसे कि डीजल जिसमें आते हैं, आप उसे अच्छे से साफ कर दीजिए, या फिर जो सरसों का ऑयल आता है वो भी चौड़े ढक्कन वाली आती है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। ढक्कन में सुई की मदद से या पिन की मदद से छोटी-छोटी छेद कर दीजिए, आपको इस तरह से केन मिल जाएगी। मेरी जो ये केन है वो मैंने घर पे बनाई हुई है। अगर आपको जानना है कि ये बॉटल मैंने कैसे बनाया तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर इसके बारे में वीडियो अपलोड करूंगी। अरे देखिए बातों ही बातों में हमारा पानी देने का भी प्रोसेस यहाँ कंप्लीट हो गया। तो चलिए अब जान लेते हैं कि इसे रखना कहाँ पे है। आप इसे अच्छी खासी धूप वाली जगह में रखिए जहाँ दिन भर की छह से सात घंटे की धूप आती हो।
आज हमारे पालक को बुआई किए हुए चार दिन हो गए और देखिए इसमें तो स्प्राउटिंग भी होने लगी है। 50 परसेंट सीड्स में स्प्राउटिंग हो चुकी है। कुछ दिनों में सारी सीड्स जो है वो स्प्राउट होने लगेगी। और ये है हमारे दसवें दिन का अपडेट। लगभग सभी बीजों में स्प्राउटिंग हो चुकी है। कुछ में तो ट्रू लीव्स भी आने लगे हैं। तो दोस्तों, ये है हमारे पंद्रहवें दिन का अपडेट। सभी बीजों ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है और हमारे सारे पालक के जो पौधे हैं वो काफ़ी हेल्दी ग्रो हुए हैं। इन्हें बस अच्छी खासी छह घंटों की धूप दे और टाइम टू टाइम पानी देते रहे और हर पंद्रहवें दिन में इनमें खाद डालते रहे। इन्हें बस इतनी सी ही केयर चाहिए। तो आज हमारे पालक को बोए हुए पूरे पंद्रह दिन हो चुके हैं। तो अब बारी है इनमें खाद डालने की। खाद में आप वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद या फिर जो किचन वेस्ट कंपोस्ट होते हैं जिसे आप घर पे बनाते हैं, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। खाद आप अपने ग्रो बैग की साइज़ के हिसाब से ले। मेरा जो ग्रो बैग है वो 12 बाई छः इंच है तो मैं इसमें 20 से 30 ग्राम खाद का यूज़ करूँगी। खाद को अपने हाथों से अच्छे से फैलाकर मिला दे और फिर अच्छे से इसमें वाटरिंग करें। तो चलिए, ये प्रोसेस तो कंप्लीट हुआ। पालक ग्रो होने के लिए बिल्कुल तैयार है। आज है हमारा डे 28 और आज हमारा पालक हार्वेस्टिंग के लिए बिल्कुल तैयार है। ना ही इनमें किसी भी पत्ते में कीड़े लगे और ना ही कोई पत्ता मुरझाया। ये बिल्कुल हेल्दी और बहुत अच्छे से इनमें ग्रोथ हुई है। बस आपको मैंने जो टिप्स बताए, आपको उतनी ही केयर करनी है। चलिए अब फटाफट से इन्हें हार्वेस्ट कर लेते हैं। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इन्हें हार्वेस्ट करने के लिए। तो चलिए, इसे आप दो तरह से हार्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको इसकी दोबारा हार्वेस्टिंग चाहिए तो आप इनकी सिर्फ़ पत्तियों को तोड़ें। तीन से चार इंच तक तने को मिट्टी में ही लगा रहने दें। और अगर आपको हार्वेस्टिंग नहीं चाहिए दोबारा तो आप इसे जड़ से उखाड़ सकते हैं। इसे हार्वेस्टिंग भी आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो अपने हाथों की हेल्प से, दूसरी आप प्रूनर की मदद से भी इसे हार्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए आप प्रूनर की मदद से इसे कैसे हार्वेस्ट करें। कुछ जो है तनों के आप ले लीजिए और उसे प्रूनर की हेल्प से कट कर दीजिए। काफ़ी आसानी से ये कट हो जाता है और काफ़ी जल्दी भी आपकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी। हाथों से थोड़ा वक्त लगता है। तो चलिए, जब तक ये हार्वेस्ट हो रहे हैं, मैं आपको इनके फ़ायदे बता देती हूँ। पालक में कई तरह के विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं, जो आपको बीमारियों से बचाता है। इसके अलावा पालक को खाने से जो गंभीर बीमारियाँ होती है, जैसे कि डायबिटीज़, कैंसर, हृदय रोग और जो मोटापा होता है, उसका खतरा भी कम हो जाता है। लेकिन रुकिए, इसके अधिक सेवन से ये आपके शरीर में फाइबर की मात्रा को बढ़ा देता है, जिससे आपके पेट में दर्द और गैस की समस्या होने लगेगी। तो इसे नियमित मात्रा में खाएँ। किसी भी चीज़ का अधिक सेवन आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। और देखिए, बातों ही बातों में हमारा हार्वेस्टिंग भी कंप्लीट हो गया। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए, stay green, stay healthy. Thanks for watching.